हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आल नेचराल आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगे मिल्की वाइट स्किन पाने की एक अमेजिंग जबरदस्त नेचराल तरीका आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ इस रेमिडी को यूज करके आपके स्किन आपका चेहरा बहुत ही ज़ादा फ्यार बनता है वो भी दो मिनिट में और साथी आपके स्किन अगर डल हो गया है गलो नहीं है तो इस पैक के यूज से आपकी ये सारे प्रॉब्लम्स खतम हो करके देखो टाइम भी कम लगेगा और आपका फेस फ्यार ग्लोइंग ब्राइट भी लगेगा तो गाइस चलिए वीडियो की और बढ़ते हैं इसके लिए हमें चाहिए हुआइट टोन पाउडर अब मैं आपको बताऊंगे कि आप कैसे हुआइट टोन पाउडर यूज करके अपने गोरेपन को बढ़ा सकते हो तो गाइस हुआइट टोन पाउडर तो हर किसी के पास एवलेबल होता है हमारे मेकप में यूज करते हैं मेकप को लॉंग लाश्टिंग बनाने के लिए यूज करते हैं नेक्स्ट हमें चाहिए एक कुकुमबर ये ले लिया है हमने हमारा कुकुम्बर गाइज ये एक amazing fast pack होने वाला है जो मैं बनाने वाली हूँ ये trick आपको कभी किसी नहीं बताया होगा हमने जो कुकुम्बर लिया है इसको हम कदुकश कर लेंगे पहले इसको पहले छील लेंगे और फिर इसको कदुकश कर लेंगे तो गाइस हमने कुमर को कदुकश कर लिया है इसका जूस निकाल लेंगे गाइस ये पैक आपको समर में भी बहुत फाइदामन्द होने वाला है क्योंकि ये समर के टाइम धूप की वज़े से हमारा फेस जलने लगता है स्कीन हाइडरेट नहीं रहता और हम जो यहाँ पे कुकुमर का जूस लेंगे ये आपके स्कीन को हाइडरेट रखेगा थंड़क पहुँचाएगा सूथिंग इफेक्ट देगा तो गाइस इसे क्रश करने के बाद इसका जूस अब हम निकाल लेंगे अगर आप हाथ में भी इसे निचोड लोगे तो भी इसका जूस निकल आएगा अब देख सकते हो मैं कैसे निकाल रही हूँ ये मिल गया हमें हमारा कुकुमर का जूस अब हम बनाएंगे हमारा पैक तो पहले लेंगे एक खाली बाउल इसमें एड करेंगे हुआइट टोन पाउडर इतना आपके फेस के लिए काफी हो जाएगा इसमें एड करेंगे कुकुमर का जूस तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है मिक्स करने में थोड़ा टाइम लगेगा और मिक्स हो जाने के बाद कुछ ऐसा ही लगेगा यहां पे आप कंफ्यूस मत होईएगा कि मैंने पाउडर कितना डाला है और जूस कितना डाला है आप एक पेस्ट बनानी है ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला तो अपने हिसाब से एड कर सकते हो आप यहां पे जो हमारा मेन इंक्रेडियंट है वाइट टोन पाउडर यह वाइट टोन पाउडर आपके स्किन को गोरे बनाता है आपके फेस को फेयार और इंस्टन ग्लोई बनाने में हल्प करता है यह आपकी गोरेपन को बढ़ाने में हल्प करता है और यहाँ पर मैंने मिला है कुकुम्बर का जूस कुकुम्बर जूस आपके स्किन को टाइट करने में मदद करता है इसमें एंटी ओक्सिडेन और सिलिका होनी की वज़े से ये आपके स्किन को रिफ्रेस करता है ये एक बेस्ट स्किन टोनर है इसमें cleansing, moisturizing, acne fighting ability, skin lightening और भी बहुत सारे कुन है ये आपके skin के pore और भी tight करता है mix हो जाने के बाद इसको apply कर लेना है मैं यहाँ पे hand पे apply करके दिखा रही हूँ आप अपने face पे apply करना यहाँ पे जो हमने white tone powder मिलाया है यह आपके face को instant fair बनाता है glow बनाता है, आपके face को even बनाता है और हमने जो इसमें मिला है cucumber का juice यह आपके skin को clear बनाता है आपके face को hydrate रखता है, supple बनाता है dull skin में glow लाने का मदद करता है, आपके face को fresh रखता है इसको अच्छे से पूरे face के apply कर लेना है यह लगाकर आपको 10 मिनिट तक छोड़ देना है क्योंकि यह 10 मिनिट बाद ड्राय हो जाएगा सुखने के बाद इसको नर्मल वाटर से वाश कर लेना है और एक घंटे तक आप अपने फेस पे कोई सोब या फेश्वास नहीं लगाना है यह आपके फेस को इबैन करेगा ब्राइड बनाएगा फ्यार बनाएगा तो यह सुख गया है अब हम इसको वाश कर लेंगे MYने वाश कर लिया है और वाश करने के बाद आप देख सकते हो डिफरेंस यह आपके स्किन को मिल्की वाइट बनाने में हेल्प करता है आप इसको week में तीन बार reply करिए जो result मिलेगा देखकर आप खुदी हैरान रह जाओगे तो friends अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आये हैं तो please subscribe to my channel और पास में जो bell icon है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की notification आपको मिलती रहे और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आया हो आपके लिए helpful हो तो like and share करिए अपने family and friends के साथ मैं फिर मिलती हूँ आपसे एक नए remedy के साथ तब तक के लिए बाबाई